नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, हम उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की सीरीज़ को डिस्कस कर रहे थे, जिसके अंतर्गत आज हम उत्तराखंड प्रवक्ता परीक्षा 2021 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे और जिसमें हम शिक्षण अभिरुचि के 40 क्वेश्चन और सामान्य अध्ययन के 60 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखना और जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, एजुकेशन एंड मैन पुस्तक के लेखक हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका एफ ए फ्रॉवेल। अगला क्वेश्चन है, किंडरगार्टन पद्धति के जन्मदाता थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा एफ ए फ्रॉवेल किंडरगार्टन पद्धति के जन्मदाता थे। आगे चलते हैं, शिक्षण कौशलों के प्रयोग से विकसित होता है। फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शिक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैल्यू शब्द मूल्य शब्द की उत्पत्ति हुई थी। फ्रेंड्स, जो वैल्यू शब्द की उत्पत्ति हुई थी वो वैलर शब्द से हुई थी। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुशासन प्रेम पर आधारित एवं नियंत्रित होना चाहिए किसने कहा था? तो फ्रेंड्स, ये ये कथन दिया था आपका पेस्टोलॉजी ने। अगला क्वेश्चन है, डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के अंतर्गत कितने क्षेत्र सम्मिलित हैं? फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये करंट अफेयर की दृष्टि से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा नौ क्षेत्र इसमें सम्मिलित है फ्रेंड्स डिजिटल इंडिया प्रोग्राम में। तो आपको बताना है डिजिटल इंडिया प्रोग्राम की शुरुआत भारत में कब से हुई, आपको इसका ईयर बताना है, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। आगे चलते हैं, सी आई सी आई ई टी का पूर्ण रूप है। फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा central institute of educational technology, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र सेवा इंक की स्थापना कब हुई थी? फ्रेंड्स, इस इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में। अगला क्वेश्चन है, शिक्षकों हेतु राष्ट्रीय पुरस्कार का शुभारंभ कब हुआ था? फ्रेंड्स, इसके राइट आंसर हो गया उन्नीस सौ अट्ठावन में शिक्षकों हेतु राष्ट्रीय पुरस्कार का शुभारंभ हुआ था। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तित्व विकास में सहायक है? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर सह अनुदेशन सी ए आई द्वारा अधिगम किस क्षेत्र में नहीं होता? फ्रेंड्स, ये होता है भावात्मक क्षेत्र में नहीं होता है, अन्य सभी क्षेत्रों में सी आई ए द्वारा अधिगम का क्षेत्र होता है। Right answer option B. Next question है फ्रेंड, निम्नलिखित में शिक्षण की विधि नहीं है। फ्रेंड्स, आपको बताना है कि शिक्षण की विधि कौन सी नहीं है। फ्रेंड्स, जो इसका राइट आंसर होगा कहानी कथन, ऑप्शन सी कहानी कथन शिक्षण की विधि नहीं, जबकि अन्य शिक्षण की विधियां हैं। अगला क्वेश्चन है, सी ए आई कंप्यूटर सह अनुदेशन निम्नलिखित को सुगम बना सकता है। फ्रेंड्स, ऑल ऑफ these इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, कौन सा शिक्षण कौशल नहीं है? फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा सत्ता की आलोचना करना शिक्षण का कौशल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूक्ष्म शिक्षण का उद्देश्य है। फ्रेंड्स, जो इसका राइट आंसर आपका जो माइक्रो ट्रेनिंग होती है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा जो शिक्षण कौशलों का विकास करना। तो friends, to develop the teaching skill.
इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये पर्पज़ होता है माइक्रो टीचिंग का। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दिए गए सिद्धांत पर अभिक्रमित अनुदेशन आधारित है। फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option D, B F Skinner. अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूजीसी की स्थापना कब हुई थी? फ्रेंड्स, जो यूजीसी की स्थापना जो अस्तित्व में आया था उन्नीस सौ छप्पन में। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में शिक्षा पर विचार किया गया था। तो फ्रेंड्स, इसमें जो शिक्षा पर विचार किया गया था तो राइट आंसर होगा निवेश के रूप में शिक्षा पर विचार किया गया था। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण सहायक सामग्री किस उपागम से संबद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बहुइंद्रिय उपागम से शिक्षण सहायक सामग्री संबद्ध है। अगला क्वेश्चन है, ली थायर के अनुसार संप्रेषण के मूल कार्यों को बांटा जा सकता है। फ्रेंड्स, ये चार भागों में बांटा जाता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एन सी टी ई की स्थापना हुई थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप इसको नोट कर लीजिए। उन्नीस सौ तिहत्तर में national council for teaching education की स्थापना हुई थी। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे चलते हैं, कोठारी कमीशन। फ्रेंड्स, जो बताना है आपको कोठारी कमीशन कब सेटअप हुआ था? तो फ्रेंड्स, ये 1968 में कोठारी कमीशन की स्थापना हुई थी और फ्रेंड्स इसने ten plus two plus three formula दिया था। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सभी राज्यों में कम्प्रिहेंसिव कॉलेजों की स्थापना की जाए और सुझाव किस कमीशन द्वारा दिया गया? फ्रेंड्स, ये भी कोठारी कमीशन द्वारा दिया गया था। और फ्रेंड्स, जो कोठारी कमीशन 1968 में इसका 1964 में इसका गठन किया था, किया गया था और कोठारी कमीशन ने अपनी रिपोर्ट 1968 में सौंपी थी। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, शिक्षण कार्य के मुख्य घटक हैं। फ्रेंड्स, शिक्षक कार्य के शिक्षक, छात्र और पाठ्यक्रम इसके मुख्य घटक हैं। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मूल्यांकन के क्षेत्र हैं। फ्रेंड, जो मूल्यांकन के क्षेत्र होता है वो विस्तृत क्षेत्र होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? इसका राइट आंसर शिक्षक जन्मजात होते हैं, ये फ्रेंड्स ये असत्य है। अगला क्वेश्चन है, बहुउद्देशीय विद्यालयों की अवधारणा प्रस्तुत की गई थी। फ्रेंड्स, इसका सही राइट आंसर होगा माध्यमिक शिक्षा आयोग द्वारा बहुउद्देशीय विद्यालयों की अवधारणा प्रस्तुत की गई थी। The concept of multi multipurpose school was introduced by secondary education commission. तो फ्रेंड्स, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन ने the concept of multipurpose school कब इंट्रोड्यूस किया था। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राष्ट्रीय जनसंख्या शिक्षा परियोजना कब की शुरुआत कब हुई थी? फ्रेंड्स, जो नेशनल पॉपुलेशन एजुकेशन प्रोजेक्ट ये अप्रैल 1980 में इसकी शुभारंभ हुआ था। फ्रेंड्स, रूसा का आपको फुल फॉर्म बताना है। रूसा का फुल फॉर्म है फ्रेंड्स राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। आपको बताना है रूसा की स्थापना भारत में कब हुई थी। कमेंट सेक्शन में आपको इसका कमेंट करना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य कंप्यूटर का नहीं है? फ्रेंड्स, जो मूल्य का विकास है ये कंप्यूटर का कार्य नहीं, जबकि अन्य सभी कंप्यूटर के कार्य हैं।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ग्रामों में उच्च शिक्षा की आवश्यकता को सर्वप्रथम इंगित करने का श्रेय किसे जाता है? तो फ्रेंड्स आपको बताना किस आयोग द्वारा ये सबसे पहले इसका श्रेय जाता है। फ्रेंड्स जो राइट आंसर विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग, यूनिवर्सिटी एजुकेशन आयोग कमीशन द्वारा ग्रामों में शिक्षा की आवश्यकता को सर्वप्रथम इंगित करने का श्रेय दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, एनसीटीई का मुख्य कार्य क्षेत्र है। फ्रेंड जो अभी हमने डिस्कस किया था, एनसीटीई 1973 में इसका गठन हुआ था और इसका जो मुख्य क्षेत्र है फ्रेंड्स ये है शिक्षक शिक्षा। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, भारतीय ज्ञान आयोग के अध्यक्ष आपको बताना है, तो ये थे फ्रेंड्स सैम पित्रोदा। अगला क्वेश्चन है, शाला दर्पण परियोजना का संबंध है। फ्रेंड जो शाला दर्पण परियोजना ये केंद्रीय विद्यालयों से रिलेटेड है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है sir friends, RT act, right to education act की किस धारा के अंतर्गत गैर सहायता प्राप्त निजी विद्यालयों के 25% स्थान आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के बच्चों के लिए आरक्षित हैं? फ्रेंड्स इसका यहाँ पे आपको ये काफ़ी डीप क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बारह ए बारह फर्स्ट सी के अंतर्गत। यहाँ पे फ्रेंड जो आरटी एक्ट का क्लाउज बारह फर्स्ट सी है, इसमें पच्चीस परसेंट सी रिजर्व होती है इकोनॉमिकली बैकवर्ड चिल्ड्रन पे जो नॉन एडेड प्राइवेट स्कूल है। तो फ्रेंड्स आपको बताना है आरटी एक्ट की, भारत में RT right to education act की शुरुआत किस कब से हुई थी? तो फ्रेंड्स ये कमेंट सेक्शन में आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है, डिजिटल जेंडर एटलस बालिकाओं से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, मुस्लिम समुदाय, ऑप्शन ऑल ऑफ these इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, जवाहर जवाहर नवोदय विद्यालय की स्थापना के सिफारिश का आधार क्या था? फ्रेंड्स बताना है आपको कि Jawahar Jawahar Navodaya Vidyalaya was establish for recommendation, किसकी रिकमेंडेशन पे ये दिए गए थे? फ्रेंड्स जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी थी फ्रेंड जो 1986 जो फर्स्ट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो भारत की, उसके <clears throat> उसकी सिफारिश पे जब नवोदय विद्यालयों का की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, माध्यमिक शिक्षा आयोग के अध्यक्ष थे। फ्रेंड जो एल एस मुदालियर माध्यमिक शिक्षा के अध्यक्ष थे, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राधाकृष्ण आयोग का मुख्य संबंध था। फ्रेंड जो राधाकृष्ण आयोग था इनका उच्च उच्च शिक्षा से रिलेटेड इनका संबंध था। अगला क्वेश्चन है friends, independent regulatory authority for higher education की स्थापना किसकी सिफारिश पे की गई? फ्रेंड जो एन के सी की सिफारिश पे independent regulatory authority for higher education की स्थापना की गई थी। तो फ्रेंड्स ये 40 क्वेश्चन थे जो शिक्षण अभिरुचि थे, जो आगामी एग्जाम आपके एलटी हो गए सहायक अध्यापक प्रवक्ता के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये प्रिलिमिनरी एग्जाम में आपके आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब दूसरे सेक्शन पर चलते हैं, यहाँ पे जो सामान्य अध्ययन से रिलेटेड है तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 का संबंध किस निम्नलिखित में से किस है? फ्रेंड्स जो आर्टिकल 243 है इसका संबंध भारतीय संविधान के पंचायती राज से संबंधित है। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। प्रतिवर्ष मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है। फ्रेंड्स आपको बताना है मानव अधिकार दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है 10 दिसंबर और 1948 से ये मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ओलंपिक मशाल किसका प्रतीक है? फ्रेंड्स जो ये निरंतरता का प्रतीक है ओलंपिक मशाल, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन संघ ने किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी को I am badminton जागरूकता अभियान हेतु राजदूत बनाया? तो फ्रेंड्स ये बनाया था पीवी सिंधु को, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, इलेक्ट्रा गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? फ्रेंड्स ये टेबल टेनिस से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन केंद्र शासित प्रदेशों राज्यों के विलय हेतु संसद द्वारा दिसंबर 2019 में बिल पारित किया गया था? तो फ्रेंड्स जो दादर नगर हवेली और दमन द्वीप को मर्ज कर दिया गया फ्रेंड्स, अब ये एक ही केंद्र शासित प्रदेश बन गया। तो, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। दिसंबर उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में ये बिल पार पास हुआ था और अब हमारे जो केंद्र शासित प्रदेश हैं ये 8 हैं और टोटल राज्य हमारे 28। तो आप इस काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नोट कर लीजिएगा इसको। अगला क्वेश्चन है, भारत ने सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से किस तिथि को अपने चंद्रयान 2 का अंतरिक्ष यान का प्रक्षेपण किया था? फ्रेंड्स आपको डेट बतानी है, 22 जुलाई 2019 को भारत ने सतीश धवन स्टे-, स्टेशन से श्रीहर-, श्रीहरिकोटा से चंद्रयान 2 अंतरिक्ष यान का प्रक्षेपण किया था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे चंद्रयान फर्स्ट की भी डेट पूछी जा सकती है, आप इसको भी देख लीजिएगा। भारतीय सिनेमा में योगदान के लिए दिया जाने वाला सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार दादा साहेब पुलिस, फाल्के पुरस्कार 2018 को दिया गया था। फ्रेंड्स ये अमिताभ बच्चन को दिया गया था और हाल ही में ये रजनीकांत को नहीं दिया गया। अगला क्वेश्चन है, सुंदर पिचाई किस कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं? फ्रेंड्स ये सीईओ हैं आपके जो Alphabet Inc and Google, Google L M C, L L C के हैं, तो बी और सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र के जलवायु परिवर्तन फ्रेमवर्क के अंतर्गत सी ओ पी कोप 25 सम्मेलन कहाँ स्थापित, कहाँ आयोजित हुआ? फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कोप 26 आपका मैड्रिड स्पेन में हुआ। आपको बताना है कोप 26 कहाँ पे हुआ? कोप 25 मैड्रिड स्पेन में हुआ, कोप 26 ग्लासगो में हुआ। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कौन ओस्लो समझौता, समझौता से संबंधित है? तो फ्रेंड्स जो इजराइल सरकार और फिलिस्तीन मुक्ति मोर्चा के बीच जो समझौता हुआ वो ओस्लो समझौता से संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 52 है, वर्ष 2019 का साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो फ्रेंड जो पीटर हेगड़े थे ये इनको वर्ष 2019 का नोबेल प्राइज दिया गया था शांति साहित्य के लिए। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, प्याज के लाल रंग होने का कारण है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आयोग ने इसमें आंसर गलत दिया था, इसका राइट आंसर है एंथोसाइनिन की उपस्थिति में प्याज का रंग लाल होता है।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सर्वाधिक भेदन क्षमता वाली एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य होती है। फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा टू एंगस्ट्रॉम। अगला क्वेश्चन है, यदि माता पिता दोनों का रक्त समूह ए बी पॉजिटिव हो तो उनके बच्चों में रिक्त रक्त समूह हो सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बच्चे ए बी पॉजिटिव हो सकते हैं और ए पॉजिटिव भी हो सकते हैं, बी पॉजिटिव भी हो सकते हैं। तो ये तीन पॉसिबिलिटी हो सकती है। अगला क्वेश्चन है, लोहे में जंग लगने के से बचने के लिए जिंक की परत चढ़ाई जाती है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? आपको इस रासायनिक प्रक्रिया का नाम बताना है। ये होता है फ्रेंड्स गैल्वेनाइजेशन, जो गैल्वेनीकरण इसको कहते हैं। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। प्रकाश वर्ष किस भौतिक राशि की इकाई है फ्रेंड्स? जो दूरी का मात्रक प्रकाश वर्ष है। अगला क्वेश्चन है, सोलर सेल सौर ऊर्जा को किस ऊर्जा से परिवर्तित करता है? फ्रेंड्स ये वैद्युत ऊर्जा होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। रक्त में पाए जाने वाली कणिकाएं जिनका संबंध रोग प्रतिरोधक क्षमता से है, तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, श्वेत रक्त कणिकाएं, वाइट ब्लड कॉर्पसल्स जो होती हैं फ्रेंड्स ये प्रतिरोधक क्षमता से संबंधित हैं, इम्यूनिटी बढ़ाती हैं फ्रेंड्स ये शरीर में। फ्रेंड टीकाकरण किस किसने शुरू किया था? फ्रेंड जो भारत में वैक्सीनेशन, जो वर्ल्ड में जो वैक्सीनेशन की शुरुआत हुई थी, ये फ्रेंड्स एड इसका राइट आंसर एडवर्ड जेनर द्वारा सबसे पहले टीकाकरण की शुरुआत की गई थी। अगला क्वेश्चन है, वाहनों में पीछे का ट्रैफिक देखने के लिए किस प्रकार का दर्पण प्रयोग में लाया जाता है? फ्रेंड्स ये उत्तल दर्पण होता है, कॉन्वेक्स मिरर इसमें यूज होता है। एक लुढ़कती हुई गेंद कुछ देर दूर जाकर रुक जाती है, यह क्यों रुक जाती है? तो फ्रेंड्स ये घर्षण बलों के कारण, ड्यू टू फ्रिक्शनल फोर्सेस के कारण ये गेंद रुक जाती है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नानाघाट अभिलेख निम्नलिखित में से किस शासक के विषय में विस्तृत जानकारी प्राप्त करते हैं? फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये आगामी एग्जाम UKPSC एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपका नेक्स्ट एग्जाम यहाँ पे पटवारी का है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सतकर्णी प्रथम, गौतम पुत्र सतकर्णी प्रथम, राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, गोर, गोरिल्ला युद्ध प्रणाली के संबंध में शिवाजी का अग्रगामी किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा मलिक अंबर। अगला क्वेश्चन है, इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा friends Maulana Abul Kalam Azad India wins freedom के लेखक हैं। आगे चलते हैं, कौन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष था? तो फ्रेंड्स आपको बताना है, जब भारत स्वतंत्र हुआ था उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? फ्रेंड्स ये आचार्य जे वी कृपलानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे जब भारत स्वतंत्र हुआ था। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में किसमें अनुसूचित जनजातियों एसटी की जनसंख्या सब का प्रतिशत उसके कुल जनसंख्या के प्रतिशत के हिसाब से न्यूनतम था? तो फ्रेंड्स ये उत्तर प्रदेश राज्य का था। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। आगे अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सुमेलित बताना, कौन सा सुमेलित नहीं है। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन हमने अब कल ही के अपना A P S A P O के क्वेश्चन पेपर में डिस्कस किया, आयोग ने ये क्वेश्चन रिपीट किया है। फ्रेंड्स जो फोन आल्प्स पर्वत है मिस्ट्रल राइन वैली में बहती है, खमसिन जो है मिस्र की है, ये पवने हैं फ्रेंड्स। तो बोरा साइबेरिया की नहीं, ये ये सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक शीत जलधारा है। फ्रेंड्स आप इस, ये एक शीत धारा यहाँ पे बताना है आपका कौन सी ठंडी जलधारा है। तो फ्रेंड्स जो आपका इसका राइट आंसर हो जाए बेंगुला करंट है, ये एक ठंडी जलधारा है। तो फ्रेंड्स इसका एक ट्रिक बताऊंगा आपको, H C L C O W, ये सारी ठंडी धाराएं हैं, इससे आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि इस भारतीय राज्य में सड़क सघनता सर्वाधिक है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी काफ़ी UKPSC द्वारा रिपीट किया गया है। केरल राज्य में सबसे ज़्यादा जो है हाईएस्ट रोड डेंसिटी है, ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मेजाम्बी श्रेणी निम्नलिखित में से किस खनिज से संबंधित? फ्रेंड्स ये लौह अयस्क के लिए फेमस है जो अमेरिका में है। अगला क्वेश्चन है, डॉगर बैंक जो एक महत्वपूर्ण मत्स्य क्षेत्र माना जाता है किस सागर में स्थित है? फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तर सागर। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कोयला सर्वश्रेष्ठ प्रकार का है? फ्रेंड्स जो कोयले के जो जो सर्वश्रेष्ठ कोयला होता है वो एंथ्रेसाइट होता है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 1950 के भारतीय संविधान के भाग सी में कितने राज्य थे? फ्रेंड्स आपको बताना है यहाँ पे तीन भाग थे, इनमें से सी भाग में दस राज्य थे, ऑप्शन सी इसका राइट राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान एक राष्ट्र का स्तंभ नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो फ्रेंड जो ग्रैनविले ऑस्टिन थे, इनके द्वारा भारतीय संविधान एक राष्ट्र का स्तंभ नामक पुस्तक लिखी गई थी। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, यहाँ से तीसरा सेक्शन है, इसमें उत्तराखंड से रिलेटेड आपको क्वेश्चन मिलेंगे। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में बेगार किन रूपों में पाई जाती है? तो फ्रेंड्स आपको बताना है यहाँ पे मुख्यतः तीन प्रकार की जो अंग्रेजी हुकूमत के टाइम पे तीन प्रकार की बेगार थी, कुली बेगार, कुली उतार, कुली बरदाइश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। फ्रेंड्स आपको बताना है कुली बरदाइश क्या होती है। फ्रेंड्स जब भी अंग्रेज अधिकारी गांव में आते तो उनकी खाने पीने की व्यवस्था जो की जाती थी वो कुली बरदाइश कहलाती थी। और कुली बेगार जब कुली और कुली उतार जब कोई सामान को उतारते थे उस पर कुली उतार प्रथा ये प्रचलित थी। आगे चलते हैं, उत्तराखंड क्रांति दल का गठन किस वर्ष किया गया था? फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी को यूकेडी की स्थापना हुई, इसके अध्यक्ष देवीदत्त पंत थे।
अगला क्वेश्चन है, कुटीर ज्योति योजना किससे संबंधित है? फ्रेंड जो कुटीर ज्योति योजना थी वो विद्युत से संबंधित थी, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में कौन सी महिला को भारतीय सेना में 2020 में मेजर जनरल के पद पर नियुक्त किया गया? तो फ्रेंड्स ये काफ़ी ये क्वेश्चन सुर्खियों में रहा था, तो ऑप्शन सी इसका राइट राइट आंसर हो जाएगा, स्मिता देवरानी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से भारत के किस प्रधानमंत्री द्वारा लाल किले से उत्तराखंड राज्य निर्माण की घोषणा की गई? तो फ्रेंड्स जब नाइनटीन नाइन्टी नाइन में एच डी देवगौड़ा की सरकार थी तो वहाँ से उन्होंने इसकी घोषणा की थी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डोला पालकी आंदोलन किससे संबंधित से संबंधित व्यक्ति का नाम बताना है आपको यहाँ पे। तो जयानंद भारती नाइनटीन इलेवन में इन्होंने डोला पालकी आंदोलन की शुरुआत की थी उत्तराखंड में। उत्तराखंड में निम्नलिखित में से किस तहसील ने 2001 से 2011 के दौरान दशकीय ऋणात्मक वृद्धि सर्वाधिक दर्ज की? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भिकिया भिकियासैंण इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा युग्म गलत है? फ्रेंड्स फ्रेंड्स आपको यहाँ पर बताना है कौन सा युग्म गलत है। कफनी ग्लेशियर ये बागेश्वर में है, ये राइट आंसर है। रालम पिथौरागढ़ में है, खतलिंग ग्लेशियर टिहरी गढ़वाल में, नामिक ग्लेशियर फ्रेंड्स ये बागेश्वर में नहीं है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कुणिंद मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। फ्रेंड्स आपको बताना है किस स्थान से कुणिंद की मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। तो इसका आंसर फ्रेंड्स देवी ढूंगा, उत्तरकाशी, थत्यूड़, टिहरी गढ़वाल, कत्यूरी घाटी, कुमाऊं से यही इन सभी स्थानों से कुणिंद की मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मैती आंदोलन के जनक कौन है? फ्रेंड्स जो कल्याण सिंह रावत है मैती आंदोलन के जनक है। उन्नीस सौ छियानवे में मैती आंदोलन की शुरुआत हुई थी, ये ग्वालदम इंटर कॉलेज से शुरू हुई थी। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में देवभूमि सॉफ्टवेयर निम्नलिखित में संबंधित है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आप जब भी भू अभिलेखों से संबंधित आप अपनी खतौनी निकालते हैं तो ये इसी सॉफ्टवेयर के माध्यम से आप तहसीलों में ऑनलाइन खतौनी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो राइट आंसर इसका हो गया ऑप्शन सी भू अभिलेख। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में किस जनपद में धौली गंगा जल विद्युत परियोजना स्थित है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पिथौरागढ़। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी रिपीट किया गया आयोग द्वारा, तो फ्रेंड्स आप इन क्वेश्चन इन पेपर को देख लीजिएगा। लोक सेवा आयोग जरूर ही पुराने क्वेश्चन पेपर को डिस्कस ये क्वेश्चन को रिपीट करता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की निम्नलिखित महिलाओं में द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला कौन थी? तो फ्रेंड्स इस ये हंसा मनराल थी। आपको कमेंट सेक्शन में बताना इनको कब द्रोणाचार्य पुरस्कार से नवाजा गया। अगला क्वेश्चन है, किस गढ़वाल नरेश ने गुरु राम राय को आश्रय प्रदान किया था? तो फ्रेंड्स ये इसका राइट आंसर हो जाएगा फतेहपति शाह द्वारा गुरु राम राय को आश्रय प्रदान दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, चंद वंश के शासन में सिरती क्या था? फ्रेंड्स सिरती एक प्रकार का एक कर था, भूमि कर था चंद शासनकाल में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भूमि कर। और फ्रेंड्स जो इस कर को देते थे वो सिरतान कहलाते थे।
श्री देवभूमि श्री देव सुमन का बलिदान दिवस मनाया जाता है। फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा 25 जुलाई को। अगला क्वेश्चन, राइफलमैन गबर सिंह नेगी को किस युद्ध के लिए विक्टोरिया क्रॉस मरणोपरांत मरणोपरांत प्रदान किया गया था? फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर को न्यू सेपल्स युद्ध। फ्रेंड्स जो न्यू न्यू वे सेपल्स सेपल के युद्ध में इनको मरणोपरांत विक्टोरिया क्रॉस दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, मई 1938 में श्रीनगर में आयोजित राजनीतिक सम्मेलन में किसने भाग लिया था? तो फ्रेंड्स इसमें सभी के द्वारा इसमें भाग लिया गया था। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी अभी उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा पुलिस के एग्जाम में रिपीट किया गया था। वहाँ पे पूछा गया था कि पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा किस वर्ष राजनीतिक सम्मेलन में भाग लिया गया था। तो राइट आंसर इसके option A B C all of these हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, अनासक्तिक आश्रम कौसानी संबंधित है। तो फ्रेंड्स ये गांधी जी यहाँ पे आए थे और यहाँ पे इन्होंने इसका राइट आंसर ऑप्शन डी। मरोज क्या है? फ्रेंड्स एक मरोज एक प्रकार का जनजातीय त्यौहार है, एक फेस्टिवल है फ्रेंड्स मरोज। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, नायक समाज में सुधार हेतु किस वर्ष नायक बालिका रक्षा कानून पारित किया गया था? फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उन्नीस सौ उनतीस में नायक बालिका सुधार कानून पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन, 1917 में कुमाऊं परिषद के पहले अल्मोड़ा अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? फ्रेंड्स कुमाऊं परिषद के छः अधिवेशन हुए थे और पहला अधिवेशन 1917 में हुआ था। फ्रेंड्स इसकी अध्यक्षता जयदत्त जोशी द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा लोक उत्सव रम्माण को विश्व की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर में सम्मिलित किया गया था। तो फ्रेंड्स यूकेपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है। तो यह उत्सव किस जनपद से संबंधित? फ्रेंड्स जो रम्माण है ये चमोली जनपद के सलूड़ डुंगरा नामक ग्राम में आयोजित किया जाता है और यूनेस्को द्वारा वर्ष 2019 में इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में घोषित किया गया था। और फ्रेंड्स जो जो रम्माण पे फ्रेंड्स जो झांकी भी हुई, ये वर्ष 2016 में रिपब्लिक डे परेड में ये झांकी उत्तराखंड की सिलेक्ट हुई थी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है चमोली। तो आप इसको तैयार कर लीजिएगा। खुमरी पंचायत किस जनजाति से संबंधित है? फ्रेंड जो खुमरी जनजाति, खुमरी जनजाति आपकी जौनसारी, खुमरी पंचायत जौनसारी जनजाति से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, 1922 में बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने तुर्की के युवा तुर्क आंदोलन से प्रभावित होकर किस मासिक समाचार पत्र का प्रकाशन किया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो ये तरुण कुमाऊं समाचार पत्र था। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? फ्रेंड्स यहाँ पर डेट भी बतानी है आपको। 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी काल में प्रभावतार कौन थे? फ्रेंड्स ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है, काफ़ी डीप क्वेश्चन है फ्रेंड्स। जो भूमि मापन करने का अधिकारी होता है, भूमि माप करने का अधिकारी प्रभावतार कहलाता है कत्यूरी शासन में।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस वर्ष उत्तराखंड शासन ने जैविक कृषि अधिनियम पारित किया? फ्रेंड्स, वर्ष 2019 में जैविक कृषि अधिनियम उत्तराखंड शासन द्वारा पारित किया गया। महिम वर्मा उत्तराखंड का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? फ्रेंड्स, ये बीसीसीआई के वाइस प्रेसिडेंट भी रहे हैं, तो क्रिकेट से संबंधित हैं। ऑप्शन बी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उत्तराखंड सरकार द्वारा अपना पंचायती राज अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये। 4 अप्रैल 2016 को उत्तराखंड राज्य द्वारा अपना पंचायती राज अधिनियम पारित किया गया। तो फ्रेंड्स, ये थे करंट अफेयर के क्वेश्चन, बहुत जो आगामी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आप एक बार ज़रूर क्वेश्चन पेपर को रिवाइज कर लीजिएगा। Thanks for watching my video. Like, share and comment.